नमस्ते दोस्तों, इस वीडियो सीरीज में हम computer के बेसिक के बारे में पढ़ रहे हैं, क्योंकि आज का युग टेक्नोलॉजी का युग है और आज computer हर एक फील्ड में यूज होता है तथा इस वीडियो सीरीज में मैं आपको computer का बेसिक ज्ञान देने की कोशिश कर रहा हूं। यह वीडियो सीरीज उन विद्यार्थियों के लिए लाभदायक होगी जो सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं, वोकेशनल सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं या सबसे ज़रूरी जो ITI में कोई कोर्स कर रहे हैं, क्योंकि सभी को आईटी लिटरेसी या डिजिटल लिटरेसी का ज्ञान होना आज आवश्यक है। आपके इतना सपोर्ट करने के लिए धन्यवाद। तो इसी तरह के वीडियोस के लिए चैनल पर बने रहें तथा चैनल को अधिक से अधिक शेयर करते रहें। आज हमारा इस लेक्चर का टॉपिक है Output devices. इससे पुराने वीडियोस देखने के लिए प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। आज इस वीडियो में हम computer की बेसिक Output devices के बारे में जानेंगे। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियोस समझ आ रहे हैं। कृपया वीडियो को पूरा देखें ताकि आपको आसानी से हर बात समझ आ जाए। तो आज का वीडियो शुरू करते हैं। Output device. Output device computer hardware की वे डिवाइसेस हैं जो computer से आउटपुट या रिजल्ट्स प्राप्त करके उन्हें computer की मशीन लैंग्वेज से बदलकर यूजर के पढ़ने और समझने योग्य भाषा में बदलकर उस आउटपुट को प्रदर्शित करते हैं। Output devices आमतौर पर result soft copy, hard copy या साउंड की फॉर्म में प्रदर्शित करते हैं। Output devices यूजर्स को computer के द्वारा प्रोसेस्ड डेटा शो करते हैं। कुछ कॉमन Output devices में monitor, printer, speaker, headphone, projector आदि शामिल हैं। आज के इस वीडियो में हम इन सब के बारे में विस्तार से जानने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं मॉनिटर की। मॉनिटर computer की सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट Output device है। एक मॉनिटर को computer का प्राइमरी Output device भी कह सकते हैं। एक मॉनिटर यूजर्स को सॉफ्ट कॉपी फॉर्म में डाटा और इंफॉर्मेशन प्रदर्शित करता है। जो भी हम input करते हैं वह हमें computer के मॉनिटर पर ही दिखाई देता है।
Computer के शुरुआती दिनों में जिन मॉनिटर्स का इस्तेमाल होता था वे मोनोक्रोम मॉनिटर्स कहलाते थे क्योंकि उनमें सिर्फ एक ही रंग प्रदर्शित करने की क्षमता थी, लेकिन अब उन मॉनिटर्स का प्रयोग बंद हो गया है और आज मार्केट में आसानी से कलर्ड मॉनिटर्स मिल जाते हैं। मॉनिटर वीडियो कार्ड के माध्यम से computer द्वारा उत्पन्न वीडियो और ग्राफिक्स जानकारी को प्रदर्शित करता है। मॉनिटर सामान्यतः टेलीविज़न के समान होते हैं, लेकिन आमतौर पर मॉनिटर्स बहुत अधिक रिजॉल्यूशन पर जानकारी डिस्प्ले करते हैं। तकनीकी तौर पर रंगीन मॉनिटर निम्न प्रकार के होते हैं, जिनमें नंबर एक सी आर टी मॉनिटर जिसे कैथोड रे ट्यूब मॉनिटर भी कहते हैं। सी आर टी मॉनिटर में कांच की पिक्चर ट्यूब लगी होती है। ये मॉनिटर सबसे सस्ता मॉनिटर होता है। साइज में ये मॉनिटर बड़े होते हैं। इनकी पिक्चर क्वालिटी ज़्यादा अच्छी नहीं होती है। इन मॉनिटर्स में इलेक्ट्रॉन्स मॉनिटर की स्क्रीन पर फोस्फोर कोटेड पिक्सेल से टकराते हैं, जिससे पिक्सेल चमकते हैं और स्क्रीन पर डिजायर्ड इमेज को बनाते हैं। पिक्सेल मॉनिटर स्क्रीन का सबसे छोटा पार्ट होता है, जो फॉस्फोरस से कोटेड होता है। पिक्सेल स्क्रीन पर दिखाई गई छवि को बनाते हैं। नंबर दो, LCD liquid crystal display. LCD monitors को फ्लैट स्क्रीन मॉनिटर के रूप में भी जाना जाता है। एलसीडी तकनीक मोशन पिक्चर्स के दौरान धुंधलापन और कलर स्मजिंग को कम करती है, जो इस प्रकार के मॉनिटर को गेम या फिल्म के शौकीनों के लिए उपयुक्त बनाती है। कम जगह और ऊर्जा की आवश्यकता होती है। ये मॉनिटर डिस्प्ले सीआरटी मॉनिटर से कहीं बेहतर है। नंबर तीन, light emitting diode. Light emitting diode display के लिए कम जगह और ऊर्जा की आवश्यकता होती है। एलईडी मॉनिटर डिस्प्ले एलसीडी मॉनिटर से बेहतर होते हैं। प्रिंटर और फैक्स मशीन। मॉनिटर के बाद दूसरा सबसे मुख्य Output device प्रिंटर है, जो computer की सॉफ्ट कॉपी फाइलों को हार्ड कॉपी में कागज पर प्रिंट करके यूजर को प्रदान करता है। आजकल ऑल इन वन प्रकार के प्रिंटर कई सेवाएं प्रदान करने के लिए डिजाइन किए गए हैं, जैसे कि प्रिंटिंग, फैक्स और कॉपियर फंक्शंस। प्रिंटर्स आमतौर पर उनके काम करने के तरीके से निम्न प्रकारों में विभाजित किए जा सकते हैं, जैसे नंबर एक, इम्पैक्ट प्रिंटर।
इम्पैक्ट प्रिंटर वो प्रिंटर होता है जिसमें प्रिंट हेड तथा कागज के मध्य संपर्क होता है। इन प्रिंटर्स में इंक रिबन पर स्ट्राइक करके इंक को पेपर पर छपाया जाता है। इनमें धातु के हैमर पर, जिसे प्रिंट हेड भी कहा जाता है, कोई अक्षर या करैक्टर बना होता है जो कागज पर प्रिंट हेड के इम्पैक्ट होने से कागज पर उभर जाता है। इम्पैक्ट प्रिंटर्स को आमतौर पर निम्न प्रकार में विभाजित किया जा सकता है। Daisy wheel printer, dot matrix printer, line printer, chain printer, drum printer. Number दो, non impact printer. Non impact printer ऐसे प्रिंटर होते हैं जिसमें प्रिंट हेड तथा कागज के मध्य कोई संपर्क नहीं होता है। इसमें प्रिंटिंग क्वालिटी बहुत अच्छी होती है। नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर्स को आमतौर पर निम्न प्रकार में विभाजित किया जा सकता है, जैसे inkjet printer, laser printer, thermal printer, photo printer आदि। स्पीकर और हेडफोन। स्पीकर और हेडफोन Output devices हैं जिनकी मदद से यूजर ऑडियो सिग्नल की फॉर्म में आउटपुट प्राप्त करता है। आज सभी कंप्यूटर्स में ऑडियो सपोर्ट से इनेबल होते हैं, परंतु पहले के कंप्यूटर्स में इंटीग्रेटेड एडेप्टर कार्ड के द्वारा ऑडियो सपोर्ट लिया जाता था। ऑडियो सपोर्ट में पोर्ट शामिल होते हैं जिनमें तीन दशमलव पाँच एम एम जैक की मदद से ऑडियो सिग्नल को इनपुट और आउटपुट किया जाता है। प्रोजेक्टर। प्रोजेक्टर एक Output device है जो computer स्क्रीन का डिस्प्ले ले सकता है और एक फ्लैट सतह पर इसका एक बड़ा विजन प्रोजेक्ट कर सकता है। प्रोजेक्टर का उपयोग अक्सर मीटिंग्स और प्रेजेंटेशन में किया जाता है ताकि एक बड़ी ऑडियंस पीपीटी प्रेजेंटेशन को देख सके। ये कुछ बहुत महत्वपूर्ण Output devices हैं। आज के लिए बस इतना ही। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ आ रहा है। कृपया वीडियोस को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।